आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पोहे का बहुत ही मज़ेदार और एकदम नए नाश्ते की रेसिपी, जिसे हम बनाने वाले हैं बिना तले हुए यानी बिना फ्राई किए हुए। तो आप सभी के कई सारे कमेंट्स आ रहे थे कि मैम गर्मी शुरू हो चुकी है तो कोई गर्मियों के लिए Non fried recipe बताइए। तो ये रेसिपी बिल्कुल आप ही के लिए है, केवल 10 मिनट में बहुत ही चटपटा सा नाश्ता बनकर तैयार होने वाला है। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस मज़ेदार सी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे 1 कप पोहा। अभी जो पोहा है ना, बिल्कुल नॉर्मल पोहा है जिसे हम सभी सुबह नाश्ते में बनाते हैं ना। अब पोहे के अंदर हम डाल देंगे पानी और पानी डालकर इसे बढ़िया से वॉश कर लेंगे। तो लगभग 2 से 3 बार पोहे को बढ़िया से धोइए ताकि इसमें जितनी भी गंदगी वगैरह है ना अच्छे से साफ़ हो जाए। तो फ्रेंड्स, बहुत ही फटाफट से बनने वाला नाश्ता है और इसके लिए बहुत ज़्यादा सामान की भी ज़रूरत नहीं होती है। चलिए इस पानी को फेंक देते हैं। अभी जो पोहा है ना, हम इसे इसी तरह से छोड़ देंगे लगभग 5 मिनट के लिए ताकि पोहा जो है बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए। तो इसमें पानी वगैरह हमें कुछ नहीं डालना है, बस इसी तरह से इसे कुछ देर के लिए छोड़ दीजिए। तो यहाँ पर देखिए लगभग 5 से 7 मिनट का समय हो चुका है। पोहा यहाँ पर बढ़िया से फूल चुका है और आप देख सकते हैं पोहा यहाँ पर थोड़ा सॉफ्ट भी हो गया है। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, एक मिक्सी का जार ले लेते हैं और जार में सारा पोहा डाल देंगे। तो इस पोहे को अभी हमें यहाँ पर पीसना होगा, लेकिन पीसने से पहले हम यहाँ पर कुछ चीज़ें और डाल देते हैं। जैसे मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप सूजी। तो देखिए इस रेसिपी के लिए सूजी आप कोई सी भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो मैंने तो यहाँ पर बारीक वाली ली है, लेकिन अगर आपके पास मोटी सूजी हो ना तो वो भी आप डाल सकते हो, क्योंकि वैसे ही इन सभी चीज़ों को हमें पीसना होगा। अब इसी के साथ हम इसमें डाल देते हैं आधा कप दही। तो दही बहुत ज़्यादा खट्टी यूज़ नहीं करें इस रेसिपी के लिए। चलिए जार का ढक्कन लगा देते हैं और इन सभी चीज़ों को पीस लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसे हमें बहुत ज़्यादा फाइन नहीं करना है, थोड़ा दरदरा सा ही रखना है। जिस तरह से सूजी वगैरह का दाना होता है ना, बस उसी तरह से हम इसे रखेंगे। तो बस पानी वगैरह कुछ नहीं डालेंगे और थोड़ा सा दरदरा हम इसे रखेंगे। बहुत ज़्यादा भी पोहे के बड़े पीस नहीं चाहिए, लेकिन जब हाथों से आप इसे छुओगे ना तो हल्का सा दरदरा सा टेक्सचर आपको लगेगा। चलिए अब हम क्या करते हैं, इसे निकाल देते हैं किसी मिक्सिंग बाउल में। तो बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है और बच्चों को भी पसंद आएगी, क्योंकि हल्का फुल्का नाश्ता है और हर कभी आप इसे बना के तैयार कर सकते हो। तो चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं नमक। तो नमक मैं यहाँ पर 1 चम्मच डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, जब आप मिक्सी जार में सभी चीज़ें पीस रहे होते हैं ना, उसी समय आप नमक का यूज़ कीजिए ताकि पूरे मिक्सचर में नमक बढ़िया से लग जाए। तो मैं पहले डालना भूल गई थी, इसलिए मैंने यहाँ पर इस समय डाला है। और आधी चम्मच मैंने यहाँ पर डाली है काली मिर्च का पाउडर। और इसी के साथ मैं यहाँ पर 2 हरी मिर्च डाल रही हूँ बारीक कट की हुई। अब हम इसमें डाल देते हैं 15 से 20 करी पत्ते। बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है और करी पत्तों को बिल्कुल बारीक काट कर आप यूज़ कीजिए। और इसी के साथ हम यहाँ पर डालेंगे बहुत सारी धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती डालने से लुकिंग भी बढ़िया आती है और साथ ही धनिया पत्ती का जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छे से आता है, क्योंकि अंदर हम यहाँ पर और ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं कर रहे हैं, बस थोड़ी बहुत ही चीज़ें डालेंगे। अब इन सभी चीज़ों को हम एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेंगे।
तो फ्रेंड्स, जब मैं इसे मिक्स कर रही हूँ ना तो ये मुझे थोड़ा सा ढीला लग रहा है, आप देख सकते हो ना, क्योंकि जब हम इसे शेप देंगे तो प्रॉपर शेप नहीं आ सकेगा अगर इतना ढीला होगा तो। तो हम इसमें एक बड़ा चम्मच सूजी और डाल देते हैं। तो आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा पोहा पीस कर भी डाल सकते हो, या फिर इस तरह से एक चम्मच सूजी का यूज़ कर सकते हो, या फिर आधा कप में से आप दो चम्मच दही अलग कर लीजिए, यानी दो चम्मच दही आप कम डालिए तो भी जो आपका मिक्सचर है ना बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। और इसी के साथ हम यहाँ पर डाल देते हैं दो छोटी चम्मच तेल, ताकि अंदर से भी ये बिल्कुल सॉफ्ट बने। और अब इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो बहुत ज़्यादा मसाले नहीं डालेंगे, बिल्कुल सिंपल सा ही हम यहाँ पर मसाले डाल रहे हैं इस समय, क्योंकि आगे जाकर हम यहाँ पर और भी फ्लेवरफुल मसालों का यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिए अब सभी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो चुकी है और अब ये बिल्कुल परफेक्ट है। ये देखिए बिल्कुल इसी तरह से हमें चाहिए। चलिए एक काम फटाफट से और कर लेते हैं कि मैंने यहाँ पर इस तरह से एक जाली ली है, जो हम दूध वगैरह पर ढकते हैं ना प्लेट, वही मैंने ली है। तो अगर आपके पास स्टीमर हो तो आप स्टीमर का भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन ये जो दूध वाली जाली होती है ना सभी के घरों में होती है, तो बस थोड़ा सा तेल लगाकर इसे ग्रीस कर लीजिए। चलिए अब बारी है इसे शेप देने की। तो शेप देने के लिए अपने हाथों को थोड़ा सा हम तेल लगा के ग्रीस कर लेते हैं ताकि चिपके नहीं, क्योंकि जो डो होता है ना थोड़ा सा चिपचिपा सा ही होता है। तो बस अब इस डो में से हम थोड़ा सा पोर्शन लेकर इस तरह से हम इसे गोल करेंगे, यानी इसे शेप देंगे। तो जिस तरह से हम रोटी के लिए लोई बनाते हैं ना, बस उतनी ही बड़ी आप ले लीजिए, बहुत ज़्यादा इसे बड़ा नहीं रखें। और अब हम इसे इस तरह से मेदू वड़े का शेप देंगे, ये देखिए। तो बीच में बस इस तरह से होल कर लीजिए और जब आप होल करें तो उंगली पर भी थोड़ा सा Oil लगा लीजिए ताकि ये चिपके नहीं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। और जो बाकी बचे हुए हैं वो भी हम यहाँ पर इसी तरह से शेप दे के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप सभी को याद दिला दूं कि अगर आज की रेसिपी आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर से दबाइए। आपका एक एक लाइक हमारे लिए बहुत ही कीमती होता है, क्योंकि एक एक वीडियो बनाने में हमें तीन से चार घंटे का समय लगता है और जब हमारी वीडियो पे लाइक आते हैं ना तो बहुत ही खुशी मिलती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स सभी को मैंने शेप देख के तैयार कर लिया है। अब ये जो रेसिपी है Non fried है, तो इसके लिए हम इसे क्या करेंगे कि स्टीम करेंगे। तो गैस चालू कर कर गैस पे हम एक बड़ी कढ़ाई रखेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। तो लगभग एक गिलास के आसपास हम यहाँ पर पानी डालेंगे और पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे। पानी जैसे ही गर्म होता है हम इस प्लेट को इसके अंदर इस तरह से रख देते हैं। तो फ्रेंड्स जो आप बर्तन ले रहे हैं वो इस तरह से लीजिए कि ये जो प्लेट है इसमें बढ़िया से सेट हो जाए। तो बस जिस तरह से हम ढोकला वगैरह स्टीम करते हैं ना, बस वही स्टेप हमें यहाँ पे फॉलो करनी है। तो गैस का फ्लेम मीडियम कर देते हैं और इसे कवर करेंगे लगभग 10 से 12 मिनट के लिए ताकि बढ़िया से ये पक सके। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम थाली निकाल कर इसे चेक कर लेते हैं कि ये स्टीम हुए या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स कि सुंदर लग रहे हैं और इनकी जो साइज़ है ये भी अच्छी बड़ी हो चुकी है। और जब टच करने पर इस तरह से ड्राई से लगने लगे तो समझ जाइए कि बड़े से स्टीम हो चुके हैं। तो गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब हम इन्हें पूरी तरह से ठंडा होने देते हैं। चलिए जब तक ये ठंडे हो रहे हैं हम आगे के प्रोसेस देख लेते हैं। तो गैस चालू कर कर गैस पे कढ़ाई रखेंगे, इसके अंदर डाल देते हैं एक बड़ा चम्मच तेल और तेल के अंदर हम डालेंगे आधी चम्मच राई और राई जैसे ही चटकती है दो चम्मच हम यहाँ पर डाल देंगे तिल।
तो मैंने यहाँ पर ब्राउन तिल का यूज़ किया है, आप वाइट तिल भी ले सकते हो। दो हरी मिर्च ली है लंबाई में कटी हुई, इसी के साथ दो चम्मच मैंने यहाँ पर नारियल का बूरा डाला है। और इन सभी चीज़ों को हम थोड़ा सा फ्राई कर लेते हैं जब तक तिल जो है अच्छे से चटक नहीं जाती। और इसी के साथ मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा पाउच Maggie masala. तो अगर आपके पास ये नहीं है तो आप यहाँ पर पाव भाजी मसाले का भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे भी एक बार हम चला लेंगे ताकि जो मसाला है ये भी बढ़िया से फ्राई हो जाए। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, लगभग एक बड़ा चम्मच, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालें। लेकिन पानी हम इसलिए डाल रहे हैं ताकि जब हम ये नाश्ता इसके अंदर डालें ना तो सभी चीज़ें बढ़िया से इस पर लग जाएँ, यानी मसाले की एक बढ़िया सी कोटिंग हो जाए। और इसी के साथ एक चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ kashmiri lal mirch पाउडर, इससे कलर बहुत ही बढ़िया से आता है। तो अगर आप इसे चटपटा बनाना चाहते हो तो लाल मिर्च पाउडर का यूज़ कीजिए, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो। और अब हम ये pohe ka nashta इसके अंदर डाल देंगे। अब इन सभी चीज़ों को एक बार बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं। तो बहुत ही चटपटा सा यहाँ पर, बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता यहाँ पर बनकर तैयार होने वाला है। ये देख, तो यहाँ पर देखिए क्या बढ़िया से कलर आया है और बहुत ही चटपटे से लग रहे हैं। तो इसके ऊपर थोड़ा सा नमक भी डाल देते हैं। और अब हम यहाँ पर डालेंगे आधा नींबू का रस, इससे जो नाश्ता है बहुत ही टेस्टी लगने वाला है। तो नींबू का रस डालने के बाद भी इसे बढ़िया से मिक्स कर लेते हैं और बाद में डाल देंगे बारीक कट की हुई धनिया पत्ती। बस इसे बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है क्योंकि सारी चीज़ें ऑलरेडी पक चुकी है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। तो आज की छोटी सी सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से शेयर कीजिए। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।